Hello guys, welcome to local schools. Friends, आज की इस वीडियो में हम gerund को डिस्कस करेंगे। देखिए गाइस, अगर आप टारगेट कर रहे हैं 7 और 7+ स्कोर, तो गाइस आपको ये स्ट्रक्चर सीखनी चाहिए, क्योंकि IELTS में जो gerund से साथ जो भी सेंटेंस बनाया जाता है वो वैरायटी ऑफ सेंटेंसेस में काउंट होता है, जो कि आपके ग्रामर के सेक्शन में आपके बैंड को बूस्ट करता है। तो गाइस इसका आप दोनों में यूज़ कर सकते हैं, राइटिंग में भी और speaking में भी। तो गाइस अगर आप इसको सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखना। मैं आपको श्योरिटी देता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपका कोई भी डाउट नहीं रहेगा रिलेटेड टू gerund, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो गाइस यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप सीखना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखना, और अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना, ताकि किसी और की भी हेल्प हो सके। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो देखिए गाइस, सबसे पहले what is gerund, gerund है क्या? तो gerund की डेफिनेशन देख लेते हैं guys. Gerund is a word. तो देखिए गाइस, सबसे पहले gerund एक वर्ड है। कैसा वर्ड? जिसकी एंडिंग ING के साथ होती है, और वो किससे बना होता है? That is made from a verb, और वो एक वर्ब से बना होता है, and use as a noun, और हमेशा एज ए नाउन की तरह यूज़ होता है। तो गाइस gerund कोई सेंटेंस स्ट्रक्चर नहीं है, gerund एक वर्ब और gerund एक वर्ड है जिसकी एंडिंग वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस इंग के साथ होती है। मतलब कि वो वर्ड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस उसके साथ इंग लगता है तब वो वर्ड बनता है, उसको gerund कहते हैं। तो गाइस प्रॉब्लम ये है कि सारे वर्ड, जैसे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ अगर इंग लग जाए, क्या वो सारे वर्ड gerund है? तो गाइस ऐसा नहीं होता। ये सेंटेंस पर देखना, जब हम सेंटेंस देखते हैं उस पर डिपेंड करता है कि ये जो हमारा वर्ड है ये gerund है या फिर कोई है मेन वर्ब है या फिर किसी और तरह से यूज़ हो रहा है। तो गाइस मैं आपको यही सभी सिखाऊंगा। जैसे आप इसके एग्जांपल के साथ देखिए, जैसे आपके सामने है रीड। रीड एक वर्ब है गाइस, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है रीड। अब मैंने आपको बताया कि जो भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस इंग के साथ यूज़ होता है, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस इंग है, तो आप कहेंगे कि ये gerund है। तो गाइस इसको ऐसे नहीं पता चलता, सेंटेंस के अकॉर्डिंग पता चलेगा। जैसे गाइस इस सेंटेंस को पढ़ें, he is reading a novel. तो गाइस देखिए, is plus verb की फर्स्ट फॉर्म, is plus verb की फर्स्ट फॉर्म का, is plus verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ इंग आता है प्रेजेंट कंटिन्यूस के टेंस में। तो गाइस यहाँ पर ये मेन वर्ब है, तो इस सेंटेंस में हम ये नहीं कह सकते कि ये एज ए gerund यूज आ रहा है। तो गाइस जब भी कोई जैसे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस इंग, ये मेन वर्ब है, लेकिन मैंने आपको कहा था कि gerund वो वर्ड होगा जिसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस इंग होगा और वो एज ए नाउन यूज़ होएगा, लेकिन ये तो मेन वर्ब के साथ यूज़ हो रहा है, तो इसीलिए ये gerund नहीं है। जैसे नेक्स्ट देखिए, reading novel is his hobby, novel को पढ़ना उसकी हॉबी है। तो गाइस यहाँ पर देखिए रीडिंग एज ए नाउन, ये एक नाउन यूज़ हो रहा है, इसीलिए ये gerund है। और साथ ही इसमें कोई इसकी जो मेन, ये एज ए नाउन यूज़ हो रहा है, ना कि किसी की मेन वर्ब में। तो गाइस अगर आपको यहाँ से क्लियरिटी नहीं आई है तो मैं आपको हिंदी में समझाता हूँ और आपको ज़्यादा क्लियरिटी आएगी जो आगे एग्जाम्पल्स होंगी। तो देखिए guys, let's understand it in Hindi. तो गाइस देखिए, gerund का कहाँ यूज़ करना है ये बात आपको कोई भी नहीं बताएगा। gerund का यूज़ तब करना है जब आप अपने सेंटेंस में ना का यूज़ करना चाहते हैं। जैसे गाइस पढ़ना, लिखना, सोना, खाना, पीना, कुछ भी करना, ट्रैवलिंग करना, एक्सरसाइजिंग करना, लेकिन करना करना ना आना चाहिए आपके सेंटेंस में। नी और ने बहुत कम होते हैं, ना 90% सेंटेंस में ना आता है। तो जब भी आपने ऐसा सेंटेंस बनाना हो, जैसे गाइस आप ये एग्जांपल देखिए, एक्सरसाइज करना एक अच्छी आदत है। आपने ये सेंटेंस बनाना है कि एक्सरसाइज करना एक अच्छी आदत है, इसको आप सिर्फ और सिर्फ gerund की हेल्प से ही बना सकते हैं। Exercising is a good habit. उसके बाद देखिए गाइस, पढ़ना is my hobby, पढ़ना मेरी आदत है। देखिए गाइस, यहाँ पर भी क्या आ रहा था, ना करना, यहाँ पर भी पढ़ना, पढ़ना, ना की साउंड आ रही है। तो जैसे जितने भी वाक्य होंगे जिसमें ना की साउंड आएगी, पढ़ना, लिखना, एक्सरसाइज करना, ट्रैवल करना, मूविंग टू अब्रोड, अब्रोड में जाना, तो कैसे भी सेंटेंस आपकी चाहे IELTS हो या फिर आपने जनरल बोलना हो, ऐसे सेंटेंस जिसमें न की साउंड आए, जिसमें आप पढ़ना न ले आना लिखना चाहते हैं अपने सेंटेंस में, बोलना चाहते हैं, तब आप gerund का यूज़ करेंगे। आप कुछ और एग्जांपल देखिए गाइस। देखिए सबसे पहले नाचना उसका शौक़ है, डांसिंग is his hobby, वो नाचना पसंद करती है, she like dancing. तो देखिए गाइस, इसमें भी क्या था, नाचना, इसमें भी क्या था, नाचना, ना ना ज़्यादा आ रहा है, और इसमें भी क्या है, नाचना। His favourite hobby is dancing, उसका पसंदीदा शौक नाचना है। गाइस देखा जाए तो इन तीनों का मतलब एक है, लेकिन इसको लिखने का जो तरीका है वो अलग अलग है। तो इसमें आपको ये चीज़ पता लगती है कि gerund का ये नहीं है कि हमेशा आगे ही आएगा, gerund कहीं भी आ सकता है, आगे पीछे कहीं भी आ सकता है। ये मैं आपको बताऊंगा, एज ए सब्जेक्ट यूज़ हो रहा है, एज ए ऑब्जेक्ट यूज़ हो रहा है और एज ए कम्प्लीमेंट यूज़ हो रहा है यहाँ पर। ये मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, इसीलिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहना। तो गाइस अब तक आपको ये तो क्लियरिटी होगी होगी कि आप gerund का यूज़ कहाँ कर सकते हैं। जैसे आप थोड़ी और एग्जांपल्स देखें, लंबे समय तक टीवी देखना, गाइस यहाँ पर क्या आ गया, देखना, ना आ गया ना, लंबे समय तक टीवी देखना सेहत के लिए हानिकारक है। ऐसे सेंटेंस गाइस हम अपनी IELTS की राइटिंग में बनाते हैं, तो उस सेंटेंस को आप कैसे बना सकते हैं, जैसे watching television for long hours is not good for health. आगे देखिए गाइस, आउटडोर गेम्स खेलना सभी के लिए फ़ायदेमंद होता है। तो खेलने से क्या आ गया, playing outdoor games is beneficial for all. उसके बाद उसका एक कर्तव्य बैठकों में भाग लेना है, one of his duties is attending meetings. तो गाइस इस तरह के वाक्य जिसमें आपने न की साउंड लेकर आनी है, कुछ भी हो सकता है। जैसे मैंने आपको बता ही दिया कि पढ़ना, जंक फूड खाना, जैसे कोई जो ऐसे आता है जंक फूड से आता है, तो आप कह सकते हैं ईटिंग जंक फूड। तो ईटिंग जंक फूड से साथ आप अपना सेंटेंस है उसको स्टार्ट कर सकते हैं, eating junk food is not good for health, या फिर कुछ भी लिख सकते हैं आप जैसे भी अपना सेंटेंस बनाना चाहते हैं। तो मेन बात तो यही थी। और गाइस एक बात और बता दूं कि IELTS में जब भी आपने इसका यूज़ करना है gerund का, तो आपने एक बात का ध्यान रखना है कि आपने ज़्यादातर एज ए सब्जेक्ट को यूज़ करना है, आपने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को आगे ही लिखना है ताकि जो आप अपनी मिस्टेक्स को रिमूव कर पाएँ। क्योंकि गाइस अगर आप एज ए डायरेक्ट सब्जेक्ट और एज ए कम्प्लीमेंट को यूज़ करते हैं तो शायद हो सकता है कि आप मिस्टेक कर दें, लेकिन अगर आप एज ए सब्जेक्ट यूज़ करते हैं तो बहुत कम चांसेस होंगे कि आप मिस्टेक करें। और इसी के साथ गाइस आपको एक और कंसेप्ट बताता हूँ, चलो गाइस वो आगे देख लेंगे। मेन कंसेप्ट है, उसके साथ आपकी जो मिस्टेक्स हैं वो सारी दूर हो जाएंगी जब भी आप gerund को बनाते हैं। तो सबसे पहले हम अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि gerund को कहाँ और कैसे यूज़ किया जा सकता है। तो गाइस आपके सामने है 1 2 3 4 5 6 7 7 वेज के साथ हम gerund को यूज़ कर सकते हैं एक सेंटेंस में। गाइस मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि आप सारा सीखें, आपकी IELTS में तो इतना काम भी नहीं आएगा, आपने तो सिर्फ सीखना है एज ए सब्जेक्ट कैसे यूज़ होता है। सो आपने अगर सिर्फ टेंस की वैरायटी लेकर आनी है सेंटेंस की तो आपको लिए इतना इनफ है। लेकिन गाइस मैं चाहता हूँ कि आप इस टॉपिक को डिटेल में सीखें ताकि जो आपको अगर किसी भी समय कहीं भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ इंग दिखे तो आप उसे रिकॉग्नाइज़ कर लें, उसे पहचान लें कि ये एज ए gerund यूज़ हो रहा है या फिर as a main verb use हो रहा है। तो ये इसीलिए आपको सारा कंसेप्ट डिटेल में सीखना चाहिए। तो देखिए गाइस, gerund का यूज़ एज ए सब्जेक्ट हो सकता है किसी भी सेंटेंस में, एज ए कंप्लीमेंट हो सकता है। गाइस कंप्लीमेंट होता है कि जो सेंटेंस को पूरा करता है, कोई ऐसा वर्ड जो एक सेंटेंस को पूरा करता है उसको उस सेंटेंस का कंप्लीमेंट बोला जाता है। तो यही कह रहे हैं कि gerund का यूज़ एज ए कंप्लीमेंट भी हो सकता है। The gerund as a direct object, तो गाइस gerund का use as a direct object भी हो सकता है। अगर आप डायरेक्ट इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट के साथ अवेयर नहीं है, अगर आप इसकी नॉलेज नहीं है तो गाइस कोई बात नहीं, सिर्फ आप इतना याद रख लें कि ऑब्जेक्ट एज ए ऑब्जेक्ट भी यूज़ होता है। The gerund after preposition, preposition के बाद भी gerund यूज़ हो जाता है। The gerund after phrasal verb, और फ्रेजल वर्ब के बाद जब भी गाइस प्रेपोजिशन लगा लें या फिर फ्रेजल वर्ब लगा लें, अगर उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के इंग आ रहा है तो इसका मतलब वो gerund है। उसके बाद gerund is in compound noun, compound noun के साथ भी gerund यूज़ होता है। कंपाउंड नाउन कौन से होते हैं गाइस? एक तो होता है सिंपल एक नाउन, और अगर दो शब्दों की मिला दिया जाए तो वो कंपाउंड नाउन बन जाता है, उसको हम डिटेल में देखेंगे। The gerund after some expression, और कुछ ऐसे एक्सप्रेशन भी हैं जिसके साथ gerund का यूज़ होता है। तो चलिए गाइस सबसे पहले फर्स्ट को डिस्कस करते हैं, the gerund as the subject of a sentence. जब एक gerund as a subject of a sentence use होगा, सबसे पहले इसकी एग्जांपल्स देख लेते हैं गाइस। सब्जेक्ट क्या होता है? अगर आपको नॉर्मली बताया जाए तो एक सेंटेंस होता है subject plus verb plus object, ऐसा होता है मेन। तो जब भी कोई वर्ड gerund जब आगे यूज़ होगा तो वो कैसे होगा? जैसे brushing your teeth is important, अपने टीथ को ब्रश करना, साफ करना इंपॉर्टेंट है। स्मोकिंग कॉज लंग कैंसर, जो स्मोकिंग है वो कारण बनती है लंग कैंसर का। Walking is a good form of exercise, walking है जो एक गुड फॉर्म है एक्सरसाइज की। तो गाइस इस सभी में आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि जब भी हम इसको यूज़ कर रहे हैं gerund को वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ, उसके बाद हमेशा एज ए सिंगुलर जो हमारी हेल्पिंग वर्ब है या फिर कोई भी वर्ब है वो एज ए सिंगुलर, जैसे तो इसका मतलब ये है गाइस कि gerund का हमेशा यूज़, gerund के बाद हमेशा सिंगुलर वर्ब ही आएगी, सिंगुलर का यूज़ करना है। gerund जैसे ही she it के बाद हम जो भी वर्ब का यूज़ करते हैं, ऐसे ही gerund के बाद भी हम सिंगुलर ही यूज़ करते हैं। लेकिन गाइस इसमें एक एक्सेप्शन भी है, वो मैं आपको बताऊंगा। जैसे आपने notice that a gerund take a singular verb को gerund हमेशा सिंगुलर वर्ब लेता है, जैसे कि is in this case, जैसे इस केस में इज़ ली है। You must use the singular verb, आपने सिंगुलर वर्ब का यूज़ करना है even if there are multiple object, चाहे वहाँ पर मल्टीपल ऑब्जेक्ट हैं गाइस। जैसे देखिए eating bananas, apple and orange. तो गाइस आपको लग रहा होगा कि ये तीन चीज़ें हैं, लेकिन गाइस आपको सिर्फ ये देखना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। ईटिंग तो एक है ना, चाहे बाद में कितने भी ऑब्जेक्ट हो जाएं ये मैटर नहीं करते, आपने सिर्फ सिंगुलर ही रखना है, अपनी जो हेल्पिंग वर्ब है उसको सिंगुलर वर्ब ही रखना है। तो यही था इसमें, लेकिन एक एक्सेप्शन है गाइस, जी gerund प्लूरल भी यूज़ होते हैं, वो मैं आपको बताता हूँ आगे। देखिए guys, however if there is more than one then the plural verb is use. अगर gerund जो वर्ड है वो एक से ज़्यादा है, जैसे गाइस इस एग्जांपल में देखिए वॉकिंग एंड स्विमिंग, ये दो एक्टिविटीज़ है, वॉकिंग चलना और स्विमिंग करना। जब भी कोई दो एक्टिविटीज़ हो और वो एज ए सब्जेक्ट यूज़ हो रही हो तब आपने आर लगाना है, तब आपने इसको प्लूरल बना देना है सेंटेंस को। और बहुत गुड फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज। तो गाइस आपको पता चल गया होगा, वैसे तो जनरली देखा जाए तो gerund हमेशा सिंगुलर वर्ब को फॉलो करता है, लेकिन जब gerund खुद दो वर्ड आ जाएं, gerund जैसे वॉकिंग और स्पीकिंग इस सेंटेंस में आए वॉकिंग और स्विमिंग, तो ये दो वर्ड बन गए गाइस। तो अगर इसके साथ आपने पूरा सेंटेंस बनाना है तो आपने इज़ का यूज़ नहीं करना, आर का यूज़ करना है, आपने अपने सेंटेंस को प्लूरल बनाना है। To make the sentence negative, अगर आप अपने सेंटेंस को नेगेटिव बनाना चाहते हैं तो नोट जो आपने लगाना है वो आपने gerund के आगे लगाना है। जैसे गाइस इसमें लगा हुआ है not exercising regularly is dangerous for health, not आपने आगे लगाना है अगर आप अपने सेंटेंस को नेगेटिव बनाना चाहते हैं। तो गाइस ये तो था जब अपना gerund as a subject use हो रहा था। इसके अलावा आपने कुछ भी नहीं जानना। अगर आप सिर्फ इतना चाहते हैं कि आपके IELTS में आप एक सेंटेंस बना सके तो बस आपने gerund का यूज़ एज ए सब्जेक्ट सीखना है। जब भी आपने सेंटेंस बनाना है तो अपने gerund को एज ए सब्जेक्ट यूज़ करें। आपके सेंटेंस में आपके जो ऐसे लिखेंगे उसमें वैरायटी भी आएगी और एग्जामिनर को लगेगा कि आपको एक नए टॉपिक की नॉलेज भी है, आपको gerund की नॉलेज है। लेकिन गाइस इस बात का ध्यान रखना जो मैंने बताई है कि कहाँ पर अपने अपने वाक्यों को सिंगुलर रखना है और कहाँ पर प्लूरल बनाना है। वैसे तो 90% केस ऐसे ही होंगे, जब भी आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ इंग लगाएंगे, आप सेंटेंस बनाएंगे तो एक ही वर्ड होगा, gerund एक ही यूज़ होएगा। लेकिन अगर gerund दो यूज़ हो रहे हैं तो आपने अपने सेंटेंस को प्लूरल बना देना है। तो गाइस ये तो था एज ए सब्जेक्ट यूज़ हो रहा है। अब बात करते हैं जब जो हमारा gerund है as the complement of the verb to be. इससे कंफ्यूज नहीं होना गाइस, मैंने आपको बताया कि कम्प्लीमेंट होता है कि वो वर्ड जो आपके सेंटेंस को पूरा कर दे उसको कम्प्लीमेंट कहते हैं। और जो ऐसा वर्ड gerund ऐसे स्थान पर भी यूज़ होता है जो अपने सेंटेंस को पूरा करता है। जैसे कि देखिए गाइस, A good way to improve your English, एक अच्छा वे आपकी इंग्लिश को इम्प्रूव करना, is watching American TV series. क्या है? Watching American series. तो गाइस आप यहाँ पर क्या सोच रहे हैं कि वाचिंग कैसे यूज़ हुआ, एज ए कम्प्लीमेंट यूज़ हुआ। अगर हम वाचिंग हटा दें इस सेंटेंस में तो इस सेंटेंस का कोई मतलब नहीं रह जाता। तो वाचिंग इस एक ऐसा वर्ड है जिसमें इसने एज ए कम्प्लीमेंट का काम किया। आप इस सेंटेंस को ऐसे भी लिख सकते हैं जैसे watching American TV series is good way to improve your English. तो गाइस ये दोनों सेंटेंस, इन दोनों के मीनिंग सेम है, लेकिन बस जो लिखने का वे है वो थोड़ा अलग है। तो गाइस आप यहाँ पर जो वाचिंग है एज ए कम्प्लीमेंट यूज़ हो रहा है गाइस। और गाइस जैसे कि मैंने आपको फर्स्ट बताया था कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ इंग है, तो आप ऐसे कंफ्यूज हो सकते हैं कि यहाँ पर तो सर is लगा है और इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस इंग है, तो ये प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस क्यों नहीं है। तो गाइस आप अपनी कॉमन सेंस का यूज़ करें कि a good way to improve your English, क्या ये एक good way to improve English, क्या ये एक सब्जेक्ट अमेरिकन सीरीज़ देखेगा? तो ये कभी भी नहीं होगा गाइस, ये आपका सब्जेक्ट ही गलत है यहाँ पर। हाँ, ये आपका कोई पर्सन नहीं है। अगर यहाँ पर कोई पर्सन का नाम होता है जैसे he is watching American series या she is American series, तो ये यहाँ पर प्रेजेंट कंटिन्यूस होता गाइस। लेकिन ये सिर्फ आपको बताने का एक वे है, आपको एक सेंटेंस बनाने का रास्ता है। A good way to improve your English is watching. यहाँ पर वाचिंग एज ए कम्प्लीमेंट है, अगर इसको निकाल दिया जाएगा तो सेंटेंस का कोई मीनिंग नहीं रहेगा। साथ ही गाइस ऐसे देखिए जैसे next sentence, the hardest thing about learning English, सबसे हार्डेस्ट, सबसे औखी, सबसे आप कठिन कह सकते हैं, is understanding the gerund. क्या है? कुछ gerund को अंडरस्टैंड करना गाइस। तो इसमें भी क्या गाइस, आप इससे मत कंफ्यूज होना कि is plus verb की फर्स्ट फॉर्म लगी है। नो गाइस, आपने अपने सब्जेक्ट को भी देखना है गाइस। अगर आपका सब्जेक्ट कोई ऐसा है जो इस कार्य को कर सकता है तब तो आप कह सकते हैं, जैसे guys he is understanding the gerund. अगर यहाँ पर ही, शी, राम, श्याम किसी का नाम होता, प्रोनाउन होता, नाउन होता, तब तो आप कह देते कि ये एक प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस है। लेकिन गाइस यहाँ पर तो आपको सिर्फ नॉर्मली बताया गया है good way to improve your English, the hardest thing about learning English is understanding. तो गाइस यहाँ पर ये आपका एज ए कोई सब्जेक्ट नहीं है, सिर्फ आपको एक एक्सप्रेशन है जिसको आपको इस सेंटेंस को सिर्फ इसी वे से बनाया जा सकता था। और इसके बाद जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ इंग लग रहा है वो आपका एज ए कम्प्लीमेंट यूज़ हो रहा है और वो एक gerund है। तो इसको आप अपने प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस के साथ कंफ्यूज मत करना। आपको मैंने बता दिया कि आप जब भी पहचानना चाहें कि आपका जो भी वाक्य है क्या वो प्रेजेंट कंटिन्यूस है या फिर वो gerund है, तो आप उसके सामने देखना क्या वो ऑब्जेक्ट है जो उस एक्टिविटी को कर पा रहा है। जैसे गाइस इसमें ये बिल्कुल क्लियर है, a good way to improve your English, अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करने का एक अच्छा रास्ता सिर्फ यही है। ये एक ऑब्जेक्ट नहीं है, ये आपकी जो watching TV series, American TV series को नहीं देखेगा, सिर्फ ये उसका रास्ता है कि उसको कैसे इम्प्रूव किया जा रहा है। तो गाइस आप होप समझ गए होंगे कि इस पॉइंट में मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ। थिंग अबाउट लर्निंग इंग्लिश, लर्निंग इंग्लिश की हार्डेस्ट थिंग क्या है, is understanding the gerund, कि gerund को अंडरस्टैंड करना जो इंग्लिश की हार्डेस्ट थिंग है। गाइस सच में ये थोड़ा डिफ़िकल्ट टॉपिक है, इसमें मुझे भी ये वीडियो बनाने में बहुत सी रिसर्च लगी है। मैंने बहुत सी बुक्स में से ये कवर किया है कि gerund को कहाँ कहाँ और कैसा कैसा यूज़ होता है। तो इसलिए गाइस इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपके जो gerund है आपके सारे डाउट इसी में क्लियर होंगे। जैसे आप लास्ट वर्ड देखिए, one of life's pleasure is having breakfast in bed. Sorry guys, कि इसमें देखिए गाइस, अगर मैं हैविंग को निकाल दूं तो ये क्या होगा गाइस, ये सेंटेंस पूरा नहीं होगा। तो हैविंग यहाँ पर क्या हो रहा है, एज ए कंप्लीमेंट यूज़ हो रहा है। तो गाइस इसका आप थोड़ा कंफ्यूज हो जाएंगे अगर देखा जाए कि कंप्लीमेंट्स कैसे यूज़ होगा, लेकिन बस मैंने आपको बताया है कि एज ए कंप्लीमेंट पे यूज़ होता है। और कंप्लीमेंट एक ऐसा वर्ड होता है अगर उसको निकाल दिया जाए, अगर वो अपने सेंटेंस में प्रेजेंट ना हो तो सेंटेंस का कोई मतलब नहीं रह जाता, सेंटेंस का मतलब ही नहीं बनता। तो उस समय जो हमारा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ इंग लगा होता है वो एज ए कंप्लीमेंट ही होता है। तो उसके बाद देखिए guys, the gerund as the direct object of the sentence. जो gerund थर्ड रूल क्या कहा था मैंने कि gerund एक ऑब्जेक्ट के रूप में भी यूज़ होता है एक सेंटेंस में। तो इससे आप एग्जांपल देख सकते हैं, सम पीपल लाइक स्विमिंग। देखिए गाइस ये लाइक है, ये तो मेन वर्ब है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ इंग आया तो ये क्या gerund है। To keep fit, कुछ लोग स्विमिंग को पसंद करते हैं अपने आप को फिट रखने के लिए। He admit stealing the car, उसने स्वीकार किया कि उसने जो कार को चुराया है। I enjoy reading, मैं एंजॉय करता हूँ रीडिंग को, मैं रीडिंग को पसंद करता हूँ, ऐसे कह सकते हैं। I recommend speaking English every day, मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप speaking करें इंग्लिश की एवरी डे, हर रोज़। सो गाइस इन सभी में आपने देखा like, admit, enjoy and recommend, ये सारे मेन वर्ब है। और इसके बाद वो की फर्स्ट फॉर्म के साथ इंग लगा हुआ है, वो की फर्स्ट फॉर्म के साथ इंग, तो जो वो क्या है, एज ए डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है और ये gerund है। ये कौन सा वर्ड है, gerund है। इसका यूज़ आप ऐसे करते हैं जैसे I enjoy reading, I love to read, बहुत सी गाइस एग्जांपल्स होती हैं। जैसे मैंने आपको ये चार एग्जांपल दी, और भी बहुत कुछ होता है जैसे I like singing, तो वहाँ आप जो gerund का यूज़ कर रहे हैं एज ए डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। तो इसको आप एज ए speaking, अपनी speaking में यूज़ कर सकते हैं अगर आप करना चाहें। अगर आपको कंसेप्ट की क्लियरिटी आ गई है तो आप कर सकते हैं। तो उसके बाद जो फोर्थ यूज़ आता है gerund का, वो आता है आफ्टर प्रेपोजिशन। तो गाइस जैसा कि मैंने बताया कि gerund must be use, gerund का यूज़ तभी होना चाहिए when a verb comes after a preposition. जब भी कोई वर्ब प्रेपोजिशन के बाद आती है उसके बाद हमेशा gerund का यूज़ होता है। जैसे guys, can you sneeze without, without क्या है गाइस, प्रेपोजिशन है, उसके बाद ओपनिंग your mouth, बिना अपने मुंह को खोले के आप छींक सकते हो। तो गाइस इसमें विदाउट क्या है, प्रेपोजिशन है, और उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई और उसके साथ इंग तो आएगा ही आएगा, ये तो gerund बनेगा ही बनेगा। यही आपको समझाया गया। जैसे she is good at painting, at के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस इंग आई, उसके बाद there is no point in waiting, इंतज़ार करने का कोई फ़ायदा नहीं। इनके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ इंग आया। In spite of missing, in spite of क्या है गाइस, ये देखिए वैसे एक प्रेपोजिशन है ऑफ, इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ इंग आया, तो ये एज ए gerund यूज़ हो रहा है। The train we arrive on time, miss, train को मिस करने की वजह हम क्या करें, टाइम पर पहुंच गए और ट्रेन को पकड़ लिया वो भी। तो आपने जाना कि प्रेपोजिशन के बाद, मैं ये नहीं कह रहा कि हमेशा प्रेपोजिशन के बाद gerund आएगा, मैं ये कह रहा हूँ कि प्रेपोजिशन के बाद जब भी वर्ब आएगी तो वर्ब के साथ इंग तो आएगा ही आएगा, और वो अगर वर्ब के साथ इंग आया, वर्ब प्लस इंग क्या बन गया, gerund बन गया। तो आप देख सकते हैं, आपको इससे क्लियरिटी होगी गाइस। ये आपको कहाँ देखने मिलेगा, आपको न्यूज़पेपर में देखने को मिलेगा, आपको अपनी रीडिंग में देखने को मिलेगा। और जब भी आप कोई ऐसा सेंटेंस देखेंगे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ इंग लगा हुआ है, तो आप एक मिनट में पहचान लेंगे कि ये एज ए gerund यूज़ हो रहा है या फिर as a main verb use हो रहा है। तो ये तो था हमारा। इसके बाद देखिए guys, gerund after phrasal verb, phrasal verb के बाद gerund कैसे यूज़ होता है। और सबसे पहले मैं बताऊं, अगर आप अवेयर नहीं है कि फ्रेजल वर्ब क्या होती हैं, तो फ्रेजल वर्ब की बात की जाए, फ्रेजल वर्ब are compose, जो फ्रेजल वर्ब है बनी होती हैं एक वर्ब के साथ, या तो उसके साथ वर्ब होती है, वर्ब के साथ या तो प्रेपोजिशन होएगी या फिर एडवर्ब होएगा। वर्ब के साथ प्रेपोजिशन हो सकती है या फिर एडवर्ब हो सकती है। जब इन दोनों का कम्बिनेशन बनता है तो फ्रेजल वर्ब बन जाती है। जैसे गाइस मैंने क्या कहा कि फ्रेजल वर्ब के बाद क्या आएगा, gerund आएगा। इसे देखिए, she always put off, put off क्या है गाइस, एक फ्रेजल वर्ब है। पुट ऑफ के बाद मैंने कहा अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ रही है तो उसके साथ इंग आएगा, मतलब कि gerund आएगा। Put off going to the dentist, put off का मीनिंग होता है गाइस पोस्टपोन करना, पोस्टपोन समथिंग। तो वो हमेशा पोस्टपोन कर देती है डेंटिस्ट के पास जाना। She always puts off going to the dentist. उसके बाद देखिए guys next, he kept on, kept on guys, keep on एक गाइस होती, कीप ऑन क्या है, एक फ्रेजल वर्ब है। He kept on asking for money, वो मनी के लिए पूछता रहा, कंटिन्यू टू do something, कुछ मतलब कि कंटिन्यू रहा मनी के लिए पूछने के लिए। तो इसके बाद आस्किंग क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ इंग है। तो मेन चीज़ मैं यही बताना चाहता हूँ कि फ्रेजल वर्ब के बाद क्या आता है, हमेशा gerund आता है। अगर कंडीशन ये है गाइस, अगर उसके बाद वर्ब आई है, अगर फ्रेजल वर्ब के बाद कोई भी वर्ब आती है और उसके साथ इंग आएगा और वो क्या बन जाएगा, एक gerund बन जाएगा। आगे देखिए guys, Jim ended up, ended up होता है रीच, पहुंचना या फिर कम टू ए प्लेस, एक डिसीजन बनाना। Buying a new TV old one broke, जब उसका पुराना टीवी टूट गया तो उसने नया टीवी खरीदा। एंडेड अप मतलब ये डिसीजन लिया, यहाँ पर पहुँच गया। तो एंडेड अप भी एक फ्रेजल वर्ब थी। इसके बाद बाइंग क्या है, हमारा gerund है। तो गाइस अब बात करते हैं कि कुछ फ्रेजल वर्ब ऐसी हैं जिसका जो एंडिंग होती है टू के साथ होती है, और कई बार हम इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। जैसा कि अगर आपको अवेयर होगा, एक कंसेप्ट आता है इन्फिनिटी, टू इन्फिनिटिव और बेयर इन्फिनिटिव। तो गाइस उसको तो हम कभी और कवर करेंगे, लेकिन गाइस उसी से रिलेटेड एक ये कंसेप्ट है कि फ्रेजल वर्ब कहते There are some phrasal verb, कुछ फ्रेजल वर्ब ऐसी है जिसमें टू आता है, लास्ट में क्या आता है, टू आता है as a preposition. For example जैसे देखिए, to look forward to, to take to, be accustomed to, to get around to, to be used to. It is important to recognize that the word to is a preposition in this case. तो आपको ये पहचानना चाहिए गाइस कि जब भी जो ऐसे जो सेंटेंस होंगे जिसमें ये फ्रेजल वर्ब यूज़ होगी तो आपका ये टू है एज ए प्रेपोजिशन है in this case because it must be follow by, और अगर ये प्रेपोजिशन है तो इसको एक gerund के साथ ही फॉलो होना चाहिए, gerund के बाद ही आएगा ये। It is not a part of infinitive, जैसे कि मैंने बताया कि ये इन्फिनिटिव का पार्ट नहीं है ऑफ the verb. जैसे आप देख सकते हैं, अगर आपको पहचानना चाहते हैं कि ये इन्फिनिटिव यूज़ हो रहा है या फिर एज ए gerund यूज़ हो रहा है, तो गाइस वैसे तो मैं आपको जब भी इन्फिनिटिव करवाऊंगा उसमें बताऊंगा कि ये gerund के साथ इसकी कन्फ्यूज़न कैसे आती है, लेकिन इसमें भी देख लीजिए गाइस। तो आपने एक चेक करना है, क्या चेक करना है कि आपने टू is a preposition, या टू कैसे चेक करना है कि टू एक प्रेपोजिशन है या फिर एक इन्फिनिटिव है या फिर एक इन्फिनिटिव का पार्ट है। You can put the pronoun, तो आपने प्रोनाउन को पुट करना है इट. कौन सा pronoun, it, after the word to. To के बाद आपने इट लगा देना है guys, and form a meaningful sentence. अगर तो कोई मीनिंगफुल सेंटेंस बन गया then जो आपका टू है वो एक प्रेपोजिशन है, अदरवाइज वो एज ए इन्फिनिटिव का पार्ट है। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल के साथ समझाता हूँ, आपको ये थ्योरी हो सकता है ना समझाई हो। तो देखिए गाइस, आपको जो एग्जांपल दी गई है, I look forward to hearing from you soon, मैं आपकी तरफ से सुनने के लिए लुक फॉरवर्ड हूँ, देख रहा हूँ। जैसे इसमें देखिए गाइस, अगर मैं इस सारे के स्थान पर टू लगा इट लगा दूँ तो I look forward to it, मैं इसकी तरह लुक फॉरवर्ड हूँ, मैं इसकी तरह देख रहा हूँ। तो यहाँ पर क्या बन रहा है guys, look forward to it, इसका एक मीनिंग बन रहा है। तो इसीलिए गाइस यहाँ पर ये टू है ये प्रेपोजिशन का पार्ट है, ना कि ये वेयर इन्फिनिटिव का, ना कि ये टू इन्फिनिटिव का। आगे देखिए guys, I am used to waiting for bus, मैं बस की वेट करने का आदी हो गया हूँ। या फिर आप अगर इस सारे को कट कर इट लगा दें तो क्या होगा, I am used to it, मैं इसका आदी हूँ, मतलब कि मैं इसका यूज टू होता है गाइस। जैसे मैं आपको बताऊँ कि डेली में जो चीज़ करते हैं ना हम उसके आदी हो जाते हैं, हैबिचुअल हो जाते हैं, उसको कहते हैं I am used to. So इसलिए I am used to it, मैं इसका आदी हूँ, मैं इससे हैबिचुअल हूँ, आप ऐसे कह सकते हैं। तो इसका भी एक सेंटेंस बनता है, इसका मीनिंग निकलता है, मैं इसका क्या हूँ, यूज टू हूँ, मैं इसका हैबिचुअल हूँ, इसका आदी हो गया हूँ। उसके बाद she did not really take to study English. तो गाइस देखिए, she did not really take to study English, इसका भी जो सेंटेंस काटा गया इट लगा दिया तो इसका भी मीनिंग बनता है। और साथ ही जो नेक्स्ट है माउनिंग, माउनिंग क्या होता है गाइस, काटना, ग्रास को काटना। When will you get around to mowing the grass. तो गाइस गेट अराउंड टू के बहुत से मीनिंग होते हैं, लेकिन अगर इस सेंटेंस में देखा जाए तो आपको ये कह रहा है कि आप कब ये कार्य करोगे, when will you do you get around to it, आप इसको कब करोगे। अगर इट लगा दिया जाए तो इसका मीनिंग बनता है, या फिर अगर माउनिंग the grass लगाए तो आप घास को कब काटोगे, ग्रास को। तो दोनों आपने इन सारी एग्जाम्पल में देखा कि जब भी हम टू के बाद सारे सेंटेंस को काट कर इट लगाते हैं तो उसका एक अलग से मीनिंग बनता है। इसीलिए ये सारे सेंटेंस एज ए प्रेपोजिशन है, टू यहाँ पर प्रेपोजिशन है, ये एक फ्रेजल वर्ब का पार्ट है। इसके बाद क्या आएगा आपका, gerund आएगा। तो यही था गाइस, आपको इन्फिनिटिव में आगे वीडियो में बताऊंगा, इन्फिनिटिव को भी हम डिटेल में कवर करेंगे, वो भी बहुत एक अच्छा टॉपिक है। लेकिन गाइस वो IELTS में बहुत कम यूज़ होता है, IELTS में सबसे ज़्यादा जो gerund यूज़ होते हैं आपकी राइटिंग में और आपकी speaking में, दोनों में यूज़ होते हैं। लास्ट सेंटेंस गाइस देखिए, the gerund in a compound noun, the gerund in a compound noun, compound noun में gerund कैसे यूज़ होता है गाइस। जैसे आप इस एग्जांपल में देखिए, compound noun using the gerund, it is clear that the meaning is that of a noun not a continuous verb. की उस वर्ब के उस जो नाउन होगा उससे क्लियर हो जाएगा। आप एग्जांपल के साथ देखिए, स्विमिंग पूल, जैसे स्विमिंग पूल, तो गाइस इसमें it is a pool for swimming, swimming pool का मतलब है कि ये कोई पूल है स्विमिंग के लिए। It is not a pool that is swimming, ना कि ये कि कोई पूल स्विमिंग कर रहा है। तो आपको भी पता है कि स्विमिंग पूल का क्या मीनिंग होता है। तो ये स्विमिंग पूल है, ये क्या है गाइस, ये खुद एक नाउन है ना, और इसके साथ ये दो वर्डों के साथ मिलके बना है। पहला क्या है gerund, उसके बाद एक नाउन, तो नाउन प्लस नाउन मिलकर नाउन बनता है गाइस, इसको कंपाउंड नाउन कह देते हैं। तो आप देख सकते हैं जैसे I am giving him, मैं उसको दे रहा हूँ क्या, ड्राइविंग लाइसेंस, एक ड्राइविंग लाइसेंस लेसन गाइस की ड्राइविंग कैसे करते हैं उसका मैं उसको टीच कर रहा हूँ। They have a swimming pool in their backyard, उनके पास एक स्विमिंग पूल है उनके बैकयार्ड में। तो यहाँ पर क्या होएगा गाइस, स्विमिंग पूल क्या है, कंपाउंड नाउन है, स्विमिंग इसमें क्या है, gerund है। तो gerund प्लस जब नाउन जुड़ता है तो कंपाउंड नाउन बनता है, उसमें gerund का भी यूज़ होता है। और जैसे I bought some new running shoes, तो गाइस इसमें रनिंग शूज़ का ये नहीं है कि शूज़ रन कर रहे हैं, रनिंग शूज़ का मतलब कि वो शूज़ जो मैं दौड़ने के लिए पाऊँगा, तो मैंने उस शूज़ को बाउट किया, खरीदा। तो ये था कि gerund एज ए कंपाउंड कैसे यूज़ होता है। और उसके बाद लास्ट में guys gerund after some expression, कुछ एक्सप्रेशन ऐसे हैं इंग्लिश में जिसके बाद हमेशा gerund आएगा गाइस। जैसे कि guys the gerund is necessary after the expression can't help, can't stand, to be worth and it's not use. तो गाइस इनका भी जो एक्सप्रेशन है ये भी एक सेंटेंस बनाते हैं और बहुत ही अच्छे सेंटेंस स्ट्रक्चर बनती है। खैर इन सभी का यूज़ मैं किसी और वीडियो में बताऊंगा, अगर इस वीडियो में बताने लगूँ तो वीडियो बहुत लेंथी हो जाएगी। तो बस आपने याद रखना कि जब भी can't help, could not help, can't stand, to be worth, it's no use, ऐसे जो भी फ्रेजल वर्ब आए, जब भी ऐसे एक्सप्रेशन आए उसके बाद आपने gerund का यूज़ करना है। जैसे आपके सामने जो एग्जांपल दी गई है, she could not help falling in love with me, I can't stand being stuck in traffic jam, it's no use trying to escape, it might be worth phoning the station to check The time of the train. तो गाइस अगर आप ये एक्सप्रेशन के साथ सेंटेंस बनाना सीखना चाहते हैं तो गाइस मैं आपको इस वीडियो आप कमेंट में बता देना, मैं आपके लिए एक स्पेशल वीडियोस बता दूंगा। मैं एक सीरीज़ स्टार्ट कर दूंगा कि आप कैसे कैसे सेंटेंस बना सकते हैं, कौन कौन से एक्सप्रेशन के साथ आप अपने सेंटेंस, अपना जो वे है रिप्रेजेंट करने का खुद को, speaking as well as writing, इन दोनों में आपको अगर सेंटेंस एक्सप्रेशन का यूज़ करते हैं तो ये आपके बैंड बूस्ट करते हैं गाइस। तो गाइस इस वीडियो में यही था, gerund क्या होते हैं, कहाँ कहाँ यूज़ होते हैं। अब गाइस सबसे इम्पोर्टेंट बात कि कुछ वर्ब ऐसी होती हैं जो हमेशा इसके बाद gerund ही आएगा। कुछ वर्ब ऐसी होती हैं जो हमेशा gerund ही आएगा उसके बाद। आपके सामने ये सारी वर्ब की लिस्ट दी गई है, जब भी आपको ये देखने को मिले उसके बाद आपने इन्फिनिटी नहीं लगाना है गाइस। तो ये मैं आपको इस वीडियो में बताना नहीं चाहता था, लेकिन गाइस ये इंपॉर्टेंट है तो मैं बता देता हूँ। ज़्यादातर जो आपके सामने जो भी आपको दिखाई दे रही हैं वर्ब, इनके बाद अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और इंग लगी हो तो वो gerund आएगा। आपके अपने इन वर्ब के बाद कभी भी इन्फिनिटिव का यूज़ नहीं करना है, कभी भी इन्फिनिटिव का यूज़ नहीं करना है, आपने gerund का ही यूज़ करना है। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही था। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। गाइस आपको इस वीडियो में नया कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा, आपको डिटेल में पता चल गया होगा कि gerund को कहाँ और कैसे यूज़ करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी गाइस तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, और साथ ही अगर आप इस चैनल पर नए हैं गाइस तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना। तो आज की वीडियो में इतना ही था। Thanks for watching this video.